Hey guys, welcome back to Sartaz sir की क्लास। देखो गाइस, आज मैं आपके लिए English के सेंटेंसेस का एक बहुत बढ़िया कलेक्शन लेकर आया हूं। अब ये सेंटेंसेस शुरुआत में तो बड़े आसान लगते हैं, जैसे Mujhe lagta hai या Mujhe lag raha hai, कोई भी बना लेगा इन्हें। लेकिन जैसे जैसे ये एडवांस्ड होते जाते हैं और इनके Tense चेंज होते जाते हैं और इनकी टाइमिंग चेंज होती जाती है, तब ये बहुत डरावने लगने लग जाते हैं। अब जैसे अगर Mujhe lagega, मुझे लगने तो लगा है, Mujhe lag raha hai, मुझे लगा नहीं बिल्कुल, तो ऐसे ऐसे वाक्य आते हैं ना तो बट टेंशन बढ़ जाती है कि इसे English में कैसे बनाएंगे। बट don't worry, आज ये लगने वाली सीरीज मैं आपके लिए लेकर आया हूं। इसमें पूरा पैटर्न तैयार किया है आपके लिए। आपको ढेर सारे ऐसे लगने वाले सेंटेंसेस की English बताऊंगा, वाक्य में प्रयोग करके दिखाऊंगा, ताकि आप लाइफ में इन्हें कभी, अ, इनसे डरे ना और इन्हें प्रयोग कर पाए। अब ये सारी चीज सीखने के लिए इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रोज आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। तो चलिए गाइस, शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। और आज के दिन मैं आपको सिखाता हूं लगता है, लग रहा है, लगेगा, लगेगी, बहुत सारे होते हैं। ये पैटर्न मजेदार है, पूरा एंड तक सीखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब एक एक करके सुनो, सारे सेंटेंसेस सिखाता हूं। पहला वाला है, आसान से शुरुआत करते हैं। Mujhe lagta hai, Mujhe lagta hai. अब देखिए, Mujhe lagta hai आज वो आएगा नहीं, Mujhe lagta hai वो झूठ बोल रहा है, Mujhe lagta hai कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है इसलिए आप अभी तक देख रहे हैं, है ना। तो ये जो है ना Mujhe lagta hai, ये present indefinite tense के अनुसार इसे बना लेंगे और इसे English में कहेंगे I think. I think. आओ इस पे एक एग्जांपल ले लेते हैं। Mujhe lagta hai वो आज नहीं आएगा क्योंकि इतना तो लेट हो गया है, साढ़े तीन बजने को है। Mujhe lagta hai वह आज नहीं आएगा, तो इसे English में कहेंगे I think he will not come today. I think he will not come today. तो ऐसे, तो ये वाला आप रट लो, Mujhe lagta hai I think. Next वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है Mujhe lag raha hai, Mujhe lag raha hai. अब यहाँ पे एक ग्रामेटिकल रूल समझते चलना, वरना आप कहोगे कि ये तो कुछ हम टेन, आ, मतलब कंफ्यूजन पैदा हो गई, तो कंफ्यूजन दूर करने के लिए रूल समझ लेना। पहले देखो, Mujhe lag raha hai कि English क्या होगी, सिंपल है, रहा है रही आ रहा है तो कॉन्टिन्यूअस Tense हो जाएगा I am thinking, I am thinking. लेकिन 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 अब इसका ग्रामेटिकल रूल समझो, और वो ग्रामेटिकल रूल ये है कि एक्चुअली मैं I am thinking बोलना अनग्रामेटिकल है, ये रॉन्ग है। देखिए, Mujhe lagta hai या Mujhe lag raha hai, इसके लिए आपको I think ही बोलना चाहिए, उसके अलावा आपको कुछ नहीं बोलना चाहिए, सिर्फ I think बोलना चाहिए। लेकिन जब दिमाग में आ रहा है कि Mujhe lag raha hai को बना देते हैं तो बना लो, कोई बात नहीं। शुरुआत में जब आप English सीखते हैं तो कुछ सेंटेंसेस अन English भी बना लेने चाहिए, कोई बात नहीं। तो वही बात हो गई, I am thinking, Mujhe lag raha hai. वैसे इसका असली मतलब होता है मैं सोच रहा हूं, I am thinking about you, मैं तुम्हारे बारे में सोच रहा हूं, I am thinking या वही, तो बेहतर होगा I think बोले इसके लिए। मैं बार बार बोल रहा हूं, कभी आप सोचो कि नहीं यार ये गलत सा हो रहा है कुछ कंफ्यूजन हुआ, लेकिन बनाना चाहो तो I am thinking, चलो बना लिया। अब इसी पे एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे Mujhe lag raha hai आज बारिश होगी, तो इसे English में बोलेंगे I am thinking it will rain today. वैसे ये ऐसे होना चाहिए I think, फिर बता रहा हूं वो सही है, ये गलत है क्योंकि अन English है। लेकिन अगर आप बनाना चाहें तो I am thinking बना लीजिए, मेरा क्या जा रहा है, मैंने तो खरीद लिए भुट्टे। और नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है मुझे लगा, मुझे लगा, ये भी बहुत यूजफुल है। मुझे लगा भाई साहब तुम दो बजे आओगे, अरे मुझे लगा तो वो आज तो आएगा ही नहीं, मुझे लगा कि वो झूठ बोल रहा है, मुझे लगा कि आपने वीडियो लाइक कर दिया, आपने तो अभी तक नहीं की। लो यार प्लीज यार वीडियो को लाइक कर दो, देखो यार बहुत मेहनत लगती है बनाने में पढ़ाने में। तो मुझे लगा, अब ये पास्ट के इंडेफिनिट के, पास्ट का इंडेफिनिट जैसा है तो उसी के रूल पर आधारित होगा। थिंक की सेकंड फॉर्म लगेगी जो है थॉट, तो हो जाएगा आई थॉट, आई थॉट, मुझे लगा, आई थॉट। अब जैसे मुझे कहना है मुझे लगा कि आज रविवार है, मुझे लगा आज रविवार है, मैं तो छुट्टी मनाए बैठ, मुझे क्या पता आज बॉस की मीटिंग है, कूट दिया मुझे आज सब बॉस ने घर आके। सो मुझे लगा आज रविवार है, तो इसे English में कहेंगे I thought it's Sunday today, I thought it's Sunday today, मुझे लगा आज रविवार है। सो, कहीं पे भी आपको बोलना ना मुझे लगा आज बारिश होगी, I thought it will rain today, मुझे लगा तुम नहीं आओगे, I thought you will not, ऐसे अंग्रेजों वाले स्टाइल में। अब नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है अगर मुझे लगेगा, अगर मुझे लगेगा, ये भी बहुत यूजफुल है, इसे भी आप बहुत ज्यादा यूज करते हो। अगर मुझे लगेगा ना मैं तुम्हें बता दूंगा, मुझसे बार बार मत पूछो। अगर मुझे लगेगा ना कि मुझे प्रॉब्लम हो रही है मैं डॉक्टर के पास चला जाऊंगा। अगर मुझे लगेगा ना कि ये छत गिरने वाली है मैं निकल लूंगा यहाँ से बोरिया बिस्तर बांध के। तो ये जो होता है ना अगर मुझे लगेगा, तो इसे English में क्या कहेंगे, इसे English में कहेंगे if I feel, if I feel. जी हाँ, यहाँ थिंक का प्रयोग नहीं होगा। अगर मुझे लगेगा इफ आई फील, जैसे मुझे कहना अगर मुझे लगेगा ना मैं तो आपको बता दूंगा, अभी तो कुछ नहीं लग रहा, अभी सब ठीक ठाक है। अगर मुझे लगेगा कि आपने जो भी काम बोला है कि ये वाला काम हो तो मुझे बता देना, ये वो आ जाए तो मुझे बता देना, तो मैंने बदले में कह दिया अगर मुझे लगेगा कि ये होने वाला है काम तो मैं आपको बता दूंगा। तो इसे English में कहेंगे if I feel I let you know, if I feel अगर मुझे लगेगा, ये तो खत्म हो गया, मैं आपको बता दूंगा, I will let you know, I will tell you भी कर सकते हैं, मैं थोड़ा एडवांस हूं ना तो एडवांस बना रहा हूं, आई लेट you know, तो ऐसे आप बना सकते हैं। अगर मुझे लगेगा तो ठीक है चले चल चल पड़ेंगे, इफ आई फील तो ले चलेंगे। आओ नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है अगर मुझे लगता, ओहो ये पास्ट की बात हो गई भाई साहब, अगर मुझे लगता, जैसे मुझे कहना अगर मुझे लग जरा भी लगता ना मैं आपको फौरन बता देता, बस मुझे लगा ही नहीं वो, यानी ये काम हुआ नहीं। आप ऐसा इमेजिन कर रहे हैं कि अगर ऐसा हुआ होता, अगर मुझे लगता ना कि बारिश हो रही है मैं पहले आ जाता, अगर मुझे लगता ना कि आज छुट्टी है तो मैं मैं घर से निकलता नहीं, अगर मुझे लगता ना कि आप प्यासे हो तो मैं वहीं मॉल में आपके लिए बोतल ले लेता पानी की। तो अगर मुझे लगता, इसे English में क्या बोलेंगे, इसे English में बोलेंगे if I had felt, if I had felt. तो जैसे मुझे कहना है अगर मुझे लगता ना तो मैं यहां नहीं आता, हाँ भाई साहब मैं यहां आता ही नहीं अगर मुझे लगता कि यहां इतनी बेइज्जती होगी मेरी, अगर मुझे लगता तो मैं यहां नहीं आता। क्यों क्यों नहीं आता, वो उसकी बात हुई होगी बेइज्जती इज्जती कह रहा है ना कि अगर मुझे लगता कि मेरी बेइज्जती होगी तो हम इतना बनाते हैं, अगर मुझे लगता तो मैं यहां नहीं आता, तो English होगी if I had felt I would not have come here. If I had felt, अगर मुझे लगता, जरा भी मुझे पता होता, I would not have come here, तो मैं यहां बिल्कुल नहीं आता। तो ऐसे आप बनाइए, अगर मुझे लगता तो ये होता। नेक्स्ट वाला देखें, और भैया नेक्स्ट वाला है मुझे लग तो रहा था, मुझे लग तो रहा था। हाँ हाँ, ये भी बहुत यूजफुल होता है। देखिए इसे हम हिंदी बोलते हैं, मुझे लग तो रहा था कि तुम गिफ्ट लेके आए हो, मुझे बस मुझे पता था, मैं बोला नहीं, मुझे लग तो रहा था कि वो मुझे घूर रहा था, मुझे लग तो रहा था कि कुछ ऐसा हुआ है, तो मुझे लग तो रहा था। तो इसे English में कैसे बोलेंगे? इसे English में बोलेंगे I felt a bit, I felt a bit, ऐसे बोल देंगे। अब जैसे मुझे कहना है मुझे लग तो रहा था कि तुम राहुल के भाई हो, बस मैं कंफ्यूज था थोड़ा, मुझे लग तो रहा था कि तुम राहुल के भाई हो, तो इसे English में कहेंगे I felt a bit that you are Rahul's brother. I felt a bit that, मैं लग तो रहा था मुझे दैट कि तुम राहुल के भाई और राहुल्स ब्रदर, ऐसे। सो मुझे लग तो रहा था, I felt a bit, याद रखना। नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है मुझे जरा भी नहीं लगा, मुझे जरा भी नहीं लगा। अब जैसे बहुत सारे मुझे जरा भी नहीं लगा कि वो झूठ बोल रहा है, मुझे जरा भी नहीं लगा कि उसने कपड़े बदले, मुझे जरा भी नहीं लगा कि उसने मेकअप किया था, भाई साहब बिल्कुल सिंपल लग रही थी वो। तो यहां पे आप कहना चाह रहे हैं मुझे जरा भी नहीं लगा, तो इसे English में क्या बोलेंगे? इसे English में बोलेंगे I didn't even think, या फील भी कर सकता है, I didn't even feel, ऐसे। जैसे अब मुझे जरा भी नहीं लगा कि तुम झूठ बोल रहे हो, जरा भी नहीं लगा, अगर मुझे पता होता ना मैं डंडे से पीट देता तुम्हें। मुझे जरा भी नहीं लगा कि तुम झूठ बोल रहे हो, I didn't even feel that you are telling a lie, I didn't even feel, ये हो गया मुझे जरा भी नहीं लगा, क्या नहीं लगा कि that you are telling a lie, तुम झूठ बोल रहे हो। ऐसे मुझे जरा भी नहीं लगा कि उनने मेकअप किया हुआ था, I didn't even feel that she has done makeup. जो भी है भैया आप बनाओ, she have done, she had done, past में जाएगा ना। और नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है अब मुझे लगने लगा है, अब मुझे लगने लगा है, ये भी बहुत यूजफुल है। अब मुझे लगने लगा है कि तुम बोर हो रहे हो, अब मुझे लगने लगा है कि मुझसे ना जरा दूर दूर रहती है, अब मुझे लगने लगा है कि मुझे English सीख लेनी चाहिए, अब मुझे लगने लगा है कि आप लोग मुझे बहुत देखते हो यूट्यूब पे और फेसबुक पे, आप प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। तो इसे English में कैसे बोलेंगे? वेल वेरी सिंपल, इसे English में बोलेंगे now I feel, now I feel, ऐसे। अब मुझे लगने लगा है आप बोर हो रहे हो, है ना? नहीं नहीं, ये आप नहीं हो रहे, आप तो एंजॉय कर रहे हो, मुझे पता है, ये तो सेंटेंस है। अब मुझे लगने लगा है आप बोर हो रहे हो, तो इसे English में कहेंगे now I feel that you are getting bore, now I feel that you are getting bore, ऐसे। Now I feel that, अब मुझे नहीं, दैट नहीं, now I feel, अब मुझे लगने लगा है दैट कि you are getting bore, आप बोर होने लगे हो। तो इस तरह से आप बना सकते हैं, मुझे लगने लगा now I feel that, आओ अब मुझे लगने लगा है मैं भी कच्चे बादाम की तरफ पॉपुलर हो जाऊंगा, कच्चा बादाम। आओ नेक्स्ट वाला देखे, और भैया नेक्स्ट वाला है मुझे लगने लगा था, मुझे लगने लगा था, ये पास्ट की बात हो रही है, मुझे लगने लगा था कि कुछ तो गड़बड़ है, मुझे लगने लगा था कि यहां से हम निकलेंगे एक दिन, मुझे लगने लगा था कि ये रिश्ता इनका टूटेगा, जो लड़ाइयां हो रही थी इनके। तो ये जब हम बोलते हैं तो इसे English में कैसे बोलेंगे? सो सिंपल है, मुझे लगने लगा था, इसे English में बोलेंगे I Started feeling, I started feeling, ये हो जाएगा। जैसे मुझे लगने लगा था कुछ तो गड़बड़ है, बस मुझे बताया नहीं किसी ने, मुझे लगने लगा था कि कुछ तो गड़बड़ है, तो इसे English में कहेंगे I started feeling that something is wrong. I started feeling that, मुझे लगने लगा था दैट की समथिंग is wrong, कुछ तो गड़बड़ है, इस तरह से। अब आप बनाइए, मुझे लगने लगा था कि मम्मी पूछ लेंगी मुझसे मेरे रिजल्ट के बारे में। नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है मुझे नहीं लगता, मुझे नहीं लगता, ये भी बहुत यूजफुल है, इसे भी हम अपनी डेली लाइफ में यूज करते हैं। मुझे नहीं लगता कि मैच जीतेगा ये, मुझे नहीं लगता कि वो आ जाएगा, मुझे नहीं लगता भाई बारिश वारिश होगी, मौसम तो खुला पड़ा है, मुझे नहीं लगता ये पास भी हो पाएगा। तो इसे English में कैसे बोलेंगे? इसे English में बोलेंगे I don't think, I don't think, ये बोलेंगे। जैसे मुझे नहीं लगता कि वो आएगा, अब तो दस बज गए, अब तो अब टाइम निकल गया, मुझे नहीं लगता कि वो आएगा, तो इसे English में बोलेंगे I don't think that he will come. I don't think, मुझे नहीं लगता या मुझे नहीं लगता है या खाली लगता, दोनों यही है। दैट की he will come, वह आएगा। तो अब आप खूब सारे बनाइए, मुझे नहीं लगता कि सर आप, आ, हम आपसे कभी बोर होंगे, मुझे नहीं लगता कि जो है आज बारिश होगी, मुझे नहीं लगता कि आज ठंड ज्यादा होगी, I don't think. आओ नेक्स्ट वाला देखे, और भैया नेक्स्ट वाला है तुम्हें नहीं लगता क्या, तुम्हें नहीं लगता कि आप चोट लगने की बात नहीं हो रही है, मतलब आपके ख्यालों की बात हो रही है। हाँ आप बोलिए तो ज्यादा बेहतर है। आपको नहीं लगता क्या, जैसे आपको नहीं लगता क्या कि वो झूठ बोल रहा है, आपको नहीं लगता कि वो ज्यादा ओवर एक्टिंग कर रहा है, तुम्हें नहीं लगता कि वो ज्यादा ही हाँ, अटैच हो रहा है हमसे। सो, हम किसी से पूछ रहे हैं, तुम्हें नहीं लगता क्या ऐसा हो रहा है, तुम्हें नहीं लगता कि आज ज्यादा ही गर्मी है, तुम्हें नहीं लगता कि आज ज्यादा यहाँ धुआं धुआं सा हो रहा है। तो इसे English में कैसे बोलेंगे? इसे English में बोलेंगे don't you think, don't you think, ऐसे बोलेंगे। हाँ इस सेंटेंस में लास्ट में क्वेश्चन मार्क जरूर लगाना, क्योंकि ये इंटरोगेटिव होता जा रहा है, जो इंटरोगेटिव नेगेटिव, आप सब क्वेश्चन कर रहे हैं ना, प्रश्नवाचक है ये। सो, जैसे मुझे कहना है तुम्हें नहीं लगता कि वो झूठा है, मुझे तो लगता है उसकी बातों से पक्का लग रहा है, तुम्हें नहीं लगता क्या, तुम्हें नहीं लगता क्या कि वो, वो झूठा है। So don't you think he is a liar, don't you think he is a liar, तुम्हें नहीं लगता कि क्या वो झूठा है। सो, ऐसे तुम्हें नहीं लगता कि आज लाइट लंबी चली गई, don't you think that there is a long power cut, तुम्हें नहीं लगता क्या वीडियो को लाइक कर देना चाहिए, don't you think that you should like the video, कर दो। आओ नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है जब मुझे लगेगा, जब मुझे लगेगा, ये भी हम यूज करते हैं अपनी लाइफ में। जब मुझे लगेगा तो मैं आपको बता दूंगा, अभी मेरा दिमाग में खराब मत करो। जब मुझे लगेगा कि सही टाइम आ गया है पैसे दे दूंगा, जब मुझे लगेगा कि उन्होंने मुझे बुलाया है तो मैं शादी में चला जाऊंगा, जब मुझे लगेगा कि चार लोगों ने मुझे इज्जत दी है तो जाऊंगा, वरना चौखट पर कदम नहीं रखूंगा। चलो खैर, तो जब मुझे लगेगा, इसे English में कैसे बोलेंगे? इसे English में बोलेंगे when I feel, when I feel, बस ऐसे बोलेंगे। जब मुझे लगेगा तो मैं डॉक्टर के पास चले जाऊंगा। आप ज्यादा वेद जी मत बनो, मैं कि ये खा ले खा ले, चटनी पीस के दे दी और ये, मुझे लगेगा मेरी तबीयत खराब है मैं चला जाऊंगा। जब मुझे लगेगा मैं डॉक्टर के पास चला जाऊंगा। When I feel I go to a doctor, when I feel, जब मुझे लगेगा I go to a doctor, तो मैं डॉक्टर के पास निकल जाऊंगा ऐसे।
चलिएगा, होमवर्क होमवर्क लेके जाना, रुक जाओ। तो आज के इस क्लास में ढेर सारे ऐसे वाक्य मैंने आपको सिखा दिए जिन्हें सीख कर वाक्य में मजेदार चीजें आपको समझ में आई होंगी और ऐसे वाक्यों का पैटर्न भी अब आप रट लीजिएगा। अब आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है, लगाओ मैडम। यहां पर कुछ वाक्य आप देख रहे होंगे, इनमें वही चीजें रिपीट हुई हैं जो आज मैंने आपको इस वीडियो में सिखाई हैं। इनको इसी वीडियो में बताई गई चीजों के आधार पर English में ट्रांसलेट कीजिएगा और वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर पोस्ट कर दीजिएगा। मैं आपके कमेंट को, आपके आंसर को, आपके आंसर शीट को लाइक जरूर दूंगा और एक हर्ट जरूर दूंगा। और हाँ, कुछ गलतियां हुआ करें तो एक दूसरे की हेल्प किया कीजिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। आपकी प्रैक्टिस होगी, आपको उतनी ज्यादा नॉलेज बढ़ेगी आपकी, जब दूसरों कमेंट्स आप पढ़ेंगे कि हाँ ये गलती इन्होंने की है, इसमें इज नहीं लगाया या ये Tense गलत है, उनकी भी हेल्प हो जाएगी और आपका ब्रशअप हो जाएगा और आप मेरे हेल्पर टीचर हो जाओगे। आज डोसा खिलाना जरूरी था क्या वीडियो के दौरान, माँ डकार पे डकार है, तो ये चीज है, ठीक है। तो गाइज ये होमवर्क जरूर कर लेना। और हाँ, मेरी किताब आ गई है, पिछले एक हफ्ते से चिल्ला रही हूँ, लेकिन तो बहुत जो है क्या नाम है, आप गौर नहीं कर रहे हो, तो प्लीज़ आप इस बुक को खरीद लीजिएगा। अमेजॉन और फ्लिपकार्ट दोनों जगह अवेलेबल है, वहां जाकर सर्च कर सकते हैं Sartaz sir की बुक या Sartaz Classes या Sartaz classes book, Sartaz sir की English बुक, ढेर सारे नाम है, नाम मेरा डाल के कुछ भी डाल दो तो किताब आ जाएगी। और वो किताब दिखने में कुछ ऐसी है और इस किताब को आप परचेज कर लीजिए। इसमें हिंदी में मैंने English सिखाई देसी स्टाइल में, और अपने दोस्तों को, भाई बहनों को, पड़ोसियों को गिफ्ट कीजिएगा, उनके बर्थडे पे मेरी किताब इस बार दीजिए। जाओ इस वीडियो के सबके साथ, और हाँ, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, वहां से भी आप इस किताब को खरीद सकते हैं, डायरेक्ट अमेजॉन पे पहुंच जाओगे। जाओ इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना, जाते जाते एक टुच्चा मुच्चा पुच्चा सा लाइक देकर जाना।